हेलो बच्चों, CUET 2023 result को लेकर एक बहुत अच्छी खबर है आप सभी लोगों के लिए, सुन के खुश हो जाओगे बस। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करना। देखो, अभी आपकी रिसेंटली प्रोविजनल आंसर की आई थी, आंसर की में भी प्रोविजनल आंसर की, जिसमें बहुत सारे बच्चों को डाउट लगा एंड बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा था कि सर हमारा मार्क्स तो बहुत कम जा रहा है, और जबकि हमने जो आंसर्स डाले थे वो ऑलमोस्ट सही डाले थे। तो ये आपका एक प्रोविजनल आंसर की था, ये आपका फाइनल नहीं था, ठीक है। एक प्रोविजनल एक फाइनल। अब जो फाइनल आंसर की है उसमें क्या है कि भैया उसमें आपके मार्क्स और बढ़ेंगे। फाइनल आंसर की में जो मार्क्स होंगे वो आपके ज़्यादा इंक्रीज होंगे, क्योंकि एनटीए ने ये साफ खुद से एक्सेप्ट करा है कि प्रोविजनल आंसर की में काफ़ी सारी मिस्टेक्स थी, जो कि एनटीए खुद कह रही है कि हाँ भैया हम स्वीकार रहे हैं, मिस्टेक्स थी। अब जो फाइनल आंसर की है उसमें आपके मार्क्स बढ़ रहे होंगे और जो रिजल्ट आएगी एक्चुअल रिजल्ट, उसमें आपकी मार्क, मार्क्स थोड़ी सी और बढ़ी हुई होगी। तो जितना आपको अभी एक्सपेक्ट कर रहे हो ना कि जितना आ सकता है, शायद उससे ज्यादा आपको आ रहा होगा जब फाइनल एग्जाम का मार्क्स आएगा, क्योंकि उसमें जो मार्क्स आएगा वो आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर होगा, वो, वो स्कोर नहीं होगा जो आपके फाइनल आंसर की में है। वो जो आपकी रिजल्ट होगी सीयूईटी की, उसमें आपकी नॉर्मलाइज्ड स्कोर रहेगी। जो फाइनल आंसर की की जो मार्क्स आएगी जो आपकी, उसको भी नॉर्मलाइज किया जाएगा। अगर आपका यदि बहुत कम है और एग्जाम आपका बहुत डिफिकल्ट हुआ था, आपका पूरा शिफ्ट में ज्यादातर बच्चों को नंबर नहीं आया है, तो आपको मार्क्स थोड़ा इंक्रीज करके दिया जाएगा। उस केस में मार्क्स को नॉर्मलाइज करके आपके परसेंटाइल को भी उस केस में थोड़ा बढ़ा करके दिया जाएगा। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगा जब आपका एक्चुअल सीयूईटी का रिजल्ट आएगा। तो आप किसी भी कंक्लूजन में अभी मत पहुंचो कि रिजल्ट अच्छा नहीं है, खराब है, ये है वो है, आपको डरने की जरूरत नहीं है। अभी टाइम है और जब तक रिजल्ट आएगी तब चीजें और करेक्ट हो चुकी होगी, ठीक है। बहुत बड़ा एग्जाम है तो इतना जल्दी डिसीजन नहीं लिया जाता है, ठीक है। शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, tata, bye bye.